सदर सांसद रवि किशन शुक्ला ने गुरुवार को लोकसभा में नियम 377 के अधीन वीर बहादुर सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज के पास 13 एकड़ में खेलो इंडिया अभियान के तहत विकसित किए जाने वाले खेल मैदान में संसाधनों को उपलब्ध कराने के लिए धनराशि स्वीकृत करने की मांग की। इसके साथ ही सांसद ने गोरखपुर में इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम बनाने की भी मांग की। सदर सांसद रवि किशन ने कहा कि गोरखपुर पूर्वांचल का सबसे बड़ा शहर है। इसके साथ ही यह देश के प्रमुख शहरों में गिना जाता है। यह शिक्षा, स्वास्थ्य, परिवहन, पर्यटन, खेलकूद, व्यापार का भी बहुत बड़ा केंद्र है। यहाँ स्थित वीर बहादुर सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज के समीप तेरह एकड़ जमीन जो खेलो इंडिया के लिए चयनित की गई है, यहाँ का विकास अभी किया जाना बाकी है। विकास के बाद ही यहाँ खेल प्रतिभाओं को मंच मिल सकेगा। सांसद रवि किशन ने कहा कि यहाँ सिंथेटिक एथलेटिक्स ट्रैक, बहुउद्देशीय हॉल, तरण ताल, फुटबॉल ग्राउंड आदि का निर्माण किया जाना है, जिसके लिए धनराशि स्वीकृत किया जाए। इन सब का निर्माण होने के बाद गोरखपुर व आसपास के जिलों के युवाओं को खेल के बेहतर संसाधन मिल सकेंगे। सांसद रवि किशन ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी का सपना है कि देश की युवा शक्ति को खेल की ओर उन्मुख किया जाए, जिससे वह बेहतरीन खिलाड़ी बनकर पूरे विश्व में देश का नाम रोशन करें।
बहुत अहम मुद्दे पर बोलने का मौका दिया। मेरे संसदीय निर्वाचन क्षेत्र गोरखपुर पूर्वांचल का सबसे बड़ा महानगर है। यहाँ शिक्षा, स्वास्थ्य, परिवहन, खेलकूद, पर्यटन, व्यापार आदि का बहुत बड़ा केंद्र है। गोरखपुर में वीर बहादुर सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज स्थित है। इस कॉलेज से सटी हुई कुछ तेरह एकड़ ज़मीन है महोदय, जिसे खेलो इंडिया के अंतर्गत विकसित करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा ऑलरेडी चिन्हित भी किया जा चुका है, जिसके तहत सिंथेटिक एथलेट एथलेटिक्स ट्रैक, बहुउद्देशीय हॉल, तरनताल, फुटबॉल ग्राउंड आदि का निर्माण किया जाना है। लेकिन इन कार्यों को पूर्ण करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा अभी तक धनराशि जारी नहीं की गई महोदय। अंततः मैं आपके माध्यम से खेल मंत्रालय से मांग करता हूं कि वीर बहादुर सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज के समीप की भूमि को खेलो इंडिया प्रोग्राम के तहत आधुनिक खेल संसाधनों से विकसित करने के लिए अविलंब धनराशि जारी करने की कृपा करें। एक इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम बन जाए तो पूर्वांचल में बहुत सारे प्रतिभाशाली बच्चे हैं जो ओलंपिक्स में भाग लेके मेडल लाने की क्षमता रखते हैं। यहाँ हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का जो सपना है कि देश के युवा शक्ति को खेलों और उन्मुख करके उसके उत्कृष्ट खिलाड़ी बनाया जाए ताकि वो राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और वैश्विक प्रति जितनी भी कॉम्पिटिशन्स होते हैं में देश का नाम रोशन करें। गोरखपुर के युवा अत्याधिक प्रतिभाशाली हैं महोदय। ये मैं चूंकि पर्सनली वहाँ रहता हूँ तो देखता हूँ, they are fantastic, they are very talented, fire है सब में। उपरोक्त खेलकूद परिसर को विकसित करने से युवाओं को काफ़ी लाभ होगा।
Thank you, Honorable Member Ramdas.
धन्यवाद।
Honorable Member.